The 117 की इस नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है राज। आज हम बात करने वाले हैं custom frauds के बारे में। भाई साहब संडे है, संडे को हम fraud से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं और स्पेशली custom fraud पे हमने नौ वीडियोस पहले बनाए हुए हैं। तो अगर आप custom fraud के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हो तो आप हमारे पहले वो नौ वीडियोस देखो, उसके बाद ये वीडियोस को पूरी देखना। आज हम बात करने वाले हैं कि हम एक fraud को कैसे पहचानें कि ये ओरिजिनल है या फिर फेक है, क्या मेरे साथ भी fraud हो रहा है, तो क्या क्या टिप्स है कि आपको यहाँ पर पहचान सको आप कि वो fraud है कि नहीं। सबसे पहले एक जरूरी बात आपको बता देना चाहता हूँ कि ये वीडियो थोड़ा सा लंबा जाएगा और अगर आपको जरूरत है तभी ये वीडियो बिना स्किप किए देखो भाई साहब, अदरवाइज ये वीडियो आपका कोई भी काम में नहीं लगेगा। अब हम fraud को कैसे पहचानें, कैसे समझे कि हमारे साथ custom fraud हो रहा है या फिर नॉर्मल है, भाई साहब जैसा होता है वही सीन है, कोई fraud वगैरह नहीं हो रहा है, हम कैसे पहचानें। सबसे पहला टिप्स कि अगर आपको कोई लगे ऐसे इंसान से यहाँ पर आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट आ रहा है या फिर किसी ऐसे इंसान से आपकी बातचीत हो रही है जिसके बारे में आपने कभी सोचा नहीं था, आपको बिलीव ही नहीं हो पा रहा है कि ऐसा बंदा मेरे से बात कर सकता है यार, इतना बड़ा स्टार या फिर इतना फेमस आदमी या फिर फॉरेन का ऐसा इंसान जो बहुत पैसे वाला है, वैसा वो शो ऑफ कर रहा है, वैसा इंसान आपसे फ्रेंडशिप हो जाता है। तो सबसे पहला चीज नोटिस करने वाला यही है कि वैसे इंसान, उस लेवल का इंसान आपके साथ फ्रेंडशिप क्यों करेगा। रीजन नंबर वन ये है, किसी भी fraud को आप पहचानो कि आपको विश्वास नहीं हो रहा कि वैसा इंसान आपके साथ फ्रेंडशिप कर रहा है। ये हो गया सबसे पहला पॉइंट। इसके बाद मानो फ्रेंडशिप हो भी गई, सारा चीज जेन्युइन लगा, चलो उतना भी फेमस इंसान नहीं है, नॉर्मल फॉरेन का बंदा है। इसके बाद मानो वो दो ही दिन, तीन दिन बाद या फिर पंद्रह दिन बाद आपको बोलता है कि मुझे आपको गिफ्ट भेजना है वगैरह वगैरह, आपको प्रपोज वगैरह कर देता है, बोलता है मैं आपके साथ रिलेशनशिप बनाना चाहता हूँ, शादी करना चाहता हूँ वगैरह वगैरह, कैसा भी कुछ भी बोले। उसके बाद अगर बोलता है कि गिफ्ट भेजेगा, एकदम सोच लेना हंड्रेड परसेंट कि ये fraud है। उसमें से अगर 99.99% के बाद में जो बचता है आपका 0.0001% जितना भी हो, तो अगर वो परसेंटेज में जो सच्चाई वाला यहाँ पर चीज है, सच वाला जो चीज है कि अगर जेन्युइन में कोई आपको भेजता है पार्सल, तो उसके बाद यहाँ पर देखने वाला चीज यहाँ पर यह आता है कि वो आपको जब पार्सल भेज रहा है उसके कितने दिनों बाद आपके इंडिया में वो पहुंच रहा है। सबसे पहला चीज ये देखना है। अब इसके बाद आपको वहां पर जो ट्रैकिंग डिटेल्स प्रोवाइड किया गया है वो आपको देखना है, क्या ये जेन्युइन है। आप पहले एक बार गूगल में सर्च करोगे इंटरनेशनल कुरियर्स इन इंडिया, आपको different types of courier names मिल जाएंगे और आपको पता चल जाएगा कौन कौन मेजर कुरियर सर्विस है हमारे इंडिया में जो फॉरेन से पार्सल वगैरह लाते हैं। उसके बाद आपको जो इमेज दिखाया जाएगा, जो एक ट्रैकिंग आईडी जिसमें होगा, जो स्लिप वो भेजते हैं, उसको थोड़ा सा नोटिस करके आप देखना कि क्या वो डिजिटली एडिट किया हुआ है। उसको जूम करके आप देखो, आपको वहां पर नोटिस करने वाली चीज मिलेगी कि वो मैक्सिमम जो वहां पर स्लिप होता है वो फेक होता है, डिजिटली एडिट किया हुआ रहता है।
तो वहां पर आप जूम करके देखो, नॉर्मली जो स्लिप होता है वो पेन से लिखा हुआ रहता है। मैक्सिमम जगह में अभी भी स्लिप पेन से ही करता है भाई साहब, क्योंकि जब भी आप कुरियर भेजने जाओगे तो वो कुरियर बॉय या फिर सॉरी कुरियर बॉय मैं बोल रहा हूँ, जब भी कुरियर सर्विस के बाद आप कोई पार्सल भेजोगे तो कुरियर वाला आपको एक स्लिप देगा जो कि इन द फिजिकल फॉर्म होगा, जिसमें पेन से लिखा हुआ रहेगा। और अगर मानो डिजिटल कॉपी अगर उसे मिलता है तो वो उसकी फोटो क्लिक करके भेजेगा, ना कि पूरा पूरा डिजिटल एकदम स्कैन करके भेज रहा है, वैसा तो नहीं करेगा। तो ये भी नोटिस करने वाली चीज है कि आपको जो स्लिप मिल रहा है वो किस प्रकार का है, उसे थोड़ा सा गौर से आपको देखना पड़ेगा। कुरियर नेम अगर फेक आपको पता चल जाता तो सिंपल सी बात है, आपको वहां पर बिलीव ही नहीं करना है कि ये ओरिजिनल है, एकदम 100% वो फेक ही होगा। और गिफ्ट वाला बात जहां पर आता है तो वो 100% फेक ही होता है। अब मानो आपको जेन्युइन कुरियर से भेजा गया, मानो पार्सल फेडेक्स या फिर डीटीडीसी या फिर फर्स्ट फ्लाइट या फिर आपका डीएचएल, इन सारे कुरियर के थ्रू से आपको मिलता है, जो कि रेयरली एकदम नहीं के बराबर चांसेस है कि इन सारे कुरियर सर्विसेज के पास आपका कुरियर आए, ऐसा हो नहीं सकता। अगर वो लोग कह रहे हैं तो भी उसमें कुछ लोचा, कुछ लफड़ा वो लोग फेक बना के जरूर कर रहे होंगे। और जब भी आप किसी पोर्टल को एक्सेस करो तो उसका लिंक जरूर देखना। फेडेक्स का फेडेक्स डॉट कॉम होगा या फिर फेडेक्स डॉट इन होगा, ऐसा एक्सटेंशन रहता है उनके वेबसाइट पे। तो जेन्युइन वेबसाइट देखो और जिस ईमेल से आपको ईमेल आ रहा है वो भी चेक करो कि क्या वो कंपनी के नाम पे उसका एक्सटेंशन है। जैसे at the rate Gmail dot com होता है तो अगर फेडेक्स से आएगा तो at the rate FedEx dot com रहेगा। तो ऐसा आपको चेक करना है। अगर मानो सारा चीज जेन्युइन हुआ, इतना तक आपको लगा कि जेन्युइन है, इसके बाद आपको कॉल आता है custom department से, आपको बोला जाता है इतना पैसा देना है, ठीक है। तो custom department से जब कॉल आएगा तो ये नोटिस करना कि आपके नियरेस्ट में कस्टम ऑफिस कहां पर है। अगर आप मुंबई में रहते हो या फिर महाराष्ट्र में रहते हो तो आपका कस्टम ऑफिस मुंबई में होगा, पुणे में होगा, मुंबई में बेसिकली होता है। तो वो आपका नियरेस्ट में जो भी होगा वहीं पर आपका पार्सल आएगा। ऐसा नहीं होगा कि दिल्ली का पार्सल मुंबई में आ रहा है, मुंबई का पार्सल दिल्ली में आ रहा है, कलकत्ता पार्सल दिल्ली में आ रहा है, दिल्ली का पार्सल कलकत्ता में आ रहा है, तो ऐसा नहीं होता। नॉर्मली जो भी आपका नियरेस्ट कस्टम ऑफिस रहेगा वहां पर आपका वो पार्सल आएगा। लेकिन ये लोग क्या करते हैं, अगर मुंबई का पार्सल है तो दिल्ली से कॉल जाता है, अगर दिल्ली का पार्सल है तो मुंबई के कस्टम ऑफिस से कॉल जाता है। इसका मतलब ये भी आप सोच लेना कि अगर ऐसा सीन है तो ये पूरा पूरी फेक है। इसके बाद का जो पड़ाव आता है उसमें आपको पैसे भेजने के लिए कहा जाता है। अब पैसे भेजने के लिए आपको अकाउंट नंबर वहां पर दिए जाते हैं। अब जो चीज आपको यहां पर नोटिस करना है कि जो अकाउंट नंबर वहां पर आपको दिया गया है, क्या वो किसी कंपनी के नाम पे है या फिर किसी नॉर्मल इंसान के नाम पे है, ये पहला चीज। इसके बाद अगर नॉर्मल इंसान के नाम पे भी कोई कह रहा है कुरियर बॉय है या फिर कुरियर का स्टाफ है वगैरह वगैरह, या फिर किसी और तरीके से बोल रहा है कि हाँ मेरे नाम पर भेज दो, मैं यहाँ पर एडजस्ट करवा दूंगा, तो भी वहां पर चेक करना क्या ये सेविंग अकाउंट है या फिर करंट अकाउंट है। भाई साहब बिजनेस रिलेटेड कोई भी काम सेविंग अकाउंट में कोई भी मनी ट्रांसफर नहीं करवाएगा। और जब भी आपका कस्टम पे करोगे तो आपके नाम पे चालान आप पे करोगे, आप उस तरह के वाउचर वहां पर जमा करोगे या फिर ऑनलाइन पेमेंट करोगे, जहां पर आपको एक रिसिप्ट मिलेगा in the name of custom department, वैसे कटता है आपका चालान कस्टम का।
और उसी प्रकार से आप पेमेंट कर सकते हो ओरिजिनली जो कस्टम पेमेंट होता है। बट किसी के नाम पे आप मनी ट्रांसफर फोन पे कर रहे हो, गूगल पे कर रहे हो, मानो अब आपको बुला रहा है, चलो आपको Custom चार्जेस चालीस हज़ार मांगा गया, आपके पास अभी चालीस हज़ार नहीं, चलो आप बीस हज़ार दे दो, कोई दिक्कत नहीं, थोड़े थोड़े दिन बाद आप बीस हज़ार और दे देना। तो ऐसा custom department वाला आपसे मोल मोलाई नहीं करेगा, कभी नहीं। Custom department अगर वो चालीस हज़ार मांग रहा है तो वो चालीस हज़ार आपको देना है और उनका जो जेन्युइन तरीका होता है पेमेंट का उसी फॉर्म में आपको जमा देना है। आप डिटेल में अगर जानना है तो हमारे part one part two custom frauds के वीडियोस आप देखो, आपको सारा प्रोसीजर डिटेल में पता चल जाएगा। तो इस प्रकार से custom fraud को आप पहचान सकते हो। जो जो मैंने यहाँ पर बातें बताएं इनको अपने से मैच कराओ, आपके साथ जो केस हो रहा है उससे यहाँ पर मैच करो। अगर एक भी पॉइंट मैच करता है तो आपके साथ custom fraud हो रहा है या फिर हो चुका है या फिर होने वाला है। ऐसा ही कुछ यहाँ पर सिनेरियो है। और किसी को पैसे देने से पहले हजार बार नहीं करोड़ बार सोचो यार, क्योंकि मुझे पता है लोग fraud के नाम पे पैसा दे देते हैं, लगता है कि चलो मुझे कुछ मिल रहा है वगैरह वगैरह, लोग fraud करके लोगों से पैसा ठग रहे हैं। लेकिन जब लोगों को डोनेशन के लिए बोला जाता है तब लोग डोनेट नहीं करना चाहते हैं यार, दस रुपया भी लोग डोनेट नहीं करते। तो बात की बात है, अपना पैसा बचाओ, अगर हो सके तो किसी गरीब को दान दो, आपको वहां पर दुआ मिलेगा, fraud को पैसे देके कुछ भी नहीं मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज के वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगता है तो एक लाइक जरूर देना, अच्छा नहीं लगता तो मत देखो वीडियोस, कोई दिक्कत नहीं है। ये वीडियो अच्छा लगना चाहिए आपको, क्योंकि ये आपके भलाई के लिए है, आपकी बुराई के लिए नहीं है। और वीडियो को जितना हो सके शेयर कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब भी करके ही जाना। तो दोस्तों मिलता हूं आपको फ्रेश नए वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहे, खेलते रहे और बोलते रहे भारत माता की जय। धन्यवाद।